Hey guys, welcome back to my channel. आप सब कैसे हैं? आप सबसे ज़्यादा बात नहीं हो पाता है क्योंकि मैं वीडियो में जो भी वो बात कर लेती हूँ, फिर आपका मैसेज आता है तो मैसेज का रिप्लाई करती हूँ। ऐसे ही हमारे बीच बातचीत होता रहता है। और ऐसे तो फेस टू फेस थोड़ा सा बात करूँ सोचती हूँ, लेकिन तनिष्क शोरूम में सब रहते हैं तो थोड़ा सा शर्म आ जाता है मुझे। और गाइस आदत नहीं है ना, थोड़ा सा आदत डाल रही हूँ मैं। और क्या बोलूँ आपसे, अभी थ्री फोर डेज़ हुआ है मैं एक फिंगर रिंग्स ख़रीद के लेके आई हूँ, तो आपको दिखाने वाली हूँ और आप सबसे शेयर करने वाली हूँ। अभी शाम की फाइव फोर्टी बज रहा है, तो मैं शायद एक घंटे के बाद पोस्ट कर दूँगी वीडियो, तो आप देख लीजिए आपको कैसा लगा प्लीज़ बताइए। गाइज़ मैं जब वीडियो नहीं बनाती थी मुझे भी diamond के ऊपर थोड़ा सा डाउट रहता था, क्योंकि diamond में जब रीसेल करने जाओ तो उसका Price कैसा देंगे, फिर कलर तो फेड नहीं होगा, ऐसा कुछ अलग अलग टाइप की आप समझ सकते हो, जैसा आपके मन में थोड़ा बहुत सवाल आता है ऐसे ही। लेकिन अभी मैं वीडियो बनाती हूँ तो अभी मुझे पता चल गया कि diamond के ऊपर कैसा क्या रहता है। ज़्यादा नहीं जानती, फिर भी जो भी जानती हूँ अच्छे से जानती हूँ। और मैं एक फिंगरिंग लेके आई हूँ जो छोटा सा एक diamond है, और आपको दिखाती हूँ कैसा है क्या है, आप बताइए। और उसका बिल भी मैं दिखाती हूँ, बिल में कैसा उसका सर्टिफिकेट देते हैं और कितना कैरेट रहता है, क्या रहता है, जो भी हो आपको दिखा देती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आपका थोड़ा बहुत डाउट क्लियर हो जाए तनिष्क की diamond के ऊपर, तो देखती हूँ, मैं ट्राई करती हूँ, आपको कैसा लगा प्लीज़ बताइए। तो चलिए दिखा देती हूँ।
आप देख सकते हो ऐसे कुछ बॉक्स में आया था मेरा रिंग और उसके साथ बैग दिए थे और बैग के अंदर बिल है। मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए छोटी सी diamond का रिंग है। मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ इसलिए बड़ा लग रहा है, बहुत ही छोटा है। और ये रिंग में कुछ खास बात है, मैं बताऊंगी क्या खास है। आपको दिखाते दिखाते मुझे ही पसंद आ गया तो मैं सोची मैं ही ले लूँ। देखिए कैसा लग रहा है। इसका जो क्लियरिटी है वो वीवीएस क्लियरिटी है, मतलब very very slightly included diamond है।
जो diamond की क्लियरिटी है वीवीएस वीवीएस ग्रेड को टू लेवल में डिवाइड किया जाता है, एक वीवीएस वन एंड दूसरा है वीवीएस टू। ये diamond की क्लियरिटी वगैरह रहता है। मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं बता रही हूँ, थोड़ा बहुत बता रही हूँ। देखिए रिंग के साथ ऐसा कुछ सर्टिफिकेट दिए हैं, सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी लिखा है। ये तनिष्क के सर्टिफिकेट है। ये आपको गोल्ड ज्वेलरी में और diamond के ऊपर भी देते हैं ऐसे। और जो सॉलिटर वगैरह रहता है उसका कैसा देते हैं मुझे पता नहीं है, मैं पूछी भी नहीं हूँ। देखिए इसमें लिखा है, डेट ऑफ सेल लिखा है, इनवॉइस नंबर है, प्रोडक्ट कोड है, purity, net metal weight, diamond details सब है। देखिए क्लियरिटी में वीवीएस क्लियरिटी है और diamond कलर में ईएफ कलर है। इसमें zero point zero four two carat लिखा है। ऐसे ही कुछ तनिष्क के सर्टिफिकेट वगैरह देते हैं। आपको जब भी रीसेल करना है या कुछ एक्सचेंज करना है आप ये सर्टिफिकेट लेके जा सकते हो। तनिष्क टू तनिष्क आपको चेंज करके दे देंगे, कोई बात नहीं है। और इसके बीच में बिल है, देखिए ये देखिए रिंग का Price मुझे पड़ा twenty three thousand one hundred forty six rupees. ये आफ्टर डिस्काउंट है। और ऊपर देखिए स्कीम डिस्काउंट लिखा है, मतलब डिस्काउंट Price है one thousand two hundred twenty seven rupees discount हुआ। और जब मैं ली तब गोल्ड का Price था फोर्टी नाइन थाउजेंड समथिंग था। और ख़ास बात मैं क्या बता रही हूँ, उसमें ट्वेंटी टू कैरेट गोल्ड है, क्योंकि ज़्यादातर diamond rings में ट्वेंटी टू कैरेट गोल्ड नहीं रहता है, एटीन कैरेट गोल्ड रहता है। लेकिन मैं लकी हूँ कि मुझे मिल गया। ऐसा ही कुछ बिल है। गाइज अभी डिस्काउंट चल रहा है फिफ्टीन अगस्त तक, तो आपको कुछ लेना है तो diamond के ऊपर डिस्काउंट है, लेकिन गोल्ड के ऊपर कुछ भी डिस्काउंट नहीं है, मैं पूछी थी। और आपको कैसा लगा आज की इन्फॉर्मेशन प्लीज़ कमेंट कीजिए, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। और जो नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं बताई, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दी हूँ। और ज़्यादा कुछ जानना है तो आजकल गूगल में सब कुछ मिल जाता है, तो आप समझ सकते हो मैं क्या बोल रही हूँ। ये जो रिंग ली हूँ मैं, ये डेली वेयर के लिए ली हूँ। आप डेली वेयर कर सकते हो, इसमें diamond गिरता नहीं है, अच्छे से माउंट किया हुआ है अंदर। आप जब भी diamond की रिंग खरीदने जाओ तो आप पहले से उधर बोल दीजिए कि आपको डेली वेयर करना है या ओकेजनली पहनना है, उस हिसाब से आपको दिखा देंगे। क्योंकि डेली वेयर के लिए थोड़ा सा अच्छे से माउंट होना चाहिए, नहीं तो मन में सेटिस्फेक्शन नहीं रहता है, हमेशा कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर लगा रहता है, इसीलिए मैं बता रही हूँ।
मेरी रिंग की डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए, और अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ज्वेलरी के साथ, मिलते रहेंगे। बाय।